नमस्कार दोस्तों, आज हम bihar fireman model set 14 solve करेंगे। अगर आप बिहार फायरमैन का फॉर्म भरें तो वीडियो पूरा देखिएगा और इस बुक का पीडीएफ पाना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम लिंक ज्वाइन कीजिए, जहां आपको फ्री पीडीएफ मिल जाएगा। उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए बिहार पुलिस का पल पल खबर के लिए। तो चलिए आज के मॉडल सेट पे आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, कौन से प्रकार के अस्थायी ऊतक जलीय पौधों को तैरने में सहायता प्रदान करते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा ए एरेनकाइमा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्वेत प्रकाश का घटकों में विभाजन किसके कारण होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा परिक्षेपण के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑस्कर पुरस्कार जीतने वाले प्रथम भारतीय व्यक्ति का नाम बताइए। तो इसका आंसर हो जाएगा भानु अथैया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी जी ने प्रसिद्ध दांडी यात्रा किस वर्ष की थी? तो इसका आंसर हो जाएगा 1930 में की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमृतसर का प्रसिद्ध स्वर्ण मंदिर किसने बनाया? तो अमृतसर का प्रसिद्ध स्वर्ण मंदिर गुरु अर्जुन देव ने बनाया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानचित्र बनाने वाले व्यक्ति को क्या कहा जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा मानचित्रकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने कागज़ का आविष्कार किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा चीन। चीन ने कागज़ का आविष्कार किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एटम बम का आविष्कार किसने किया? तो इसका आंसर हो जाएगा ओटो हॉर्न। ओटो हॉर्न ने एटम बम का आविष्कार किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के समुद्री मार्ग की खोज किसने की थी? तो इसका आंसर हो जाएगा C Vasco da Gama. Vasco da Gama ने समुद्री मार्ग की खोज की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंसुलिन क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा इंसुलिन रुधिर शर्करा को घटाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वर्ष में चौदह प्रमुख व्यवसायी बैंकों को राष्ट्रीयकृत किया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ उनहत्तर में। उन्नीस सौ उनहत्तर में चौदह राष्ट्रीय बैंकों का राष्ट्रीयकृत किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रौढ़ का संधि विच्छेद करें। तो इसका आंसर हो जाएगा बी प्र जोड़ उढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेता का स्त्रीलिंग है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी नेत्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपोजिट करना है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी सॉरी दोस्तों, इसका आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रामीण भारत में निर्धनता का अनुमान किसके आधार पर लगाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी, चौबीस कैलोरी प्रतिदिन या चार सौ सैंतालीस रुपये प्रति माह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यसभा में चुनाव के लिए अपेक्षित न्यूनतम आयु क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी, तीस वर्ष और लोकसभा में पच्चीस वर्ष होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऋग्वैदिक काल में ग्राम प्रमुख को क्या कहा जाता था? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, ग्रामीणी कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोधी राजवंश का अंतिम शासक कौन था? तो इसका आंसर हो जाएगा इब्राहिम लोधी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कलई खुलना का अर्थ है? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, भेद खुलना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेड़ से फल गिरा निम्नलिखित में से उपयुक्त कारक चुने। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, अपादान कारक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो इसका आंसर हो जाएगा किसका आंसर हो जाएगा बी, रिलीव हो जाएगा आंसर। सॉरी दोस्त, भारत में आरटीआई अधिनियम कब लागू हुआ था? तो इसका आंसर हो जाएगा भारत में आरटीआई अधिनियम 12 अक्टूबर 2005 को लागू हुआ था। मानव अधिकारों की व्यवसायी घोषणा पर कब हस्ताक्षर हुआ थे? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, दस दिसंबर 1948 को हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीति आयोग का अध्यक्ष कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी, प्रधानमंत्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में प्रमुख मृदा प्रकारों का कोटिक्रम उनके क्षेत्रीय विस्तार के आधार पर क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, काली मिट्टी, लाल मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी, उसके बाद लेटराइट मिट्टी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में कौन सा परमाणु शक्ति स्टेशन पूरी तरह से देशज रूप से बनाया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, कल्पक्कम। सॉरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प भविष्यकाल का द्योतक है? तो इसका आंसर हो जाएगा मुझे दिल्ली जाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, करेक्ट चुनना है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, सॉरी नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्रम विभाजन की धारणा का समर्थन किसने किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, स्मिथ ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में निम्न से कौन सा मांग का प्रत्यक्ष निर्धारक निर्धारक नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, बचत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विशेषण नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, परिचय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान का कौन सा भाग नागरिक नागरिकता के प्रावधान से संबंधित है? तो इसका आंसर हो जाएगा दो, भाग दो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो इसका आंसर हो जाएगा तैंतीस का सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा हड़प्पा व्यापार केंद्र था? तो इसका आंसर हो जाएगा लोथल जो वो हड़प्पा कालीन का व्यापार केंद्र था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य के निम्न निर्देशक सिद्धांतों में से कौन सा गांधीवादी दर्शन पर आधारित था? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, ग्राम पंचायतों का आयोजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विलोम चुनना है, अल्प का विलोम क्या होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, बहु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब्ती प्रणाली के अंतर्गत वास्तविक उत्पादन का कितना अंश राज्य की मांग के रूप में निर्धारित किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा बी, एक तिहाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसने भारत में फ्रेंच शक्ति को समाप्त कर दिया था? तो इसका आंसर हो जाएगा फ्रेंच शक्ति जो समाप्त हुआ था वो वांडीवास की लड़ाई में के बाद खत्म हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्क रेखा नहीं गुजरती है? तो इसका आंसर हो जाएगा पाकिस्तान से, पाकिस्तान से कर्क रेखा नहीं गुजरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंगाली में आटा गीला होने का अर्थ है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, गरीबी में और अधिक हानि होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी नदी दक्षिण से उत्तर की ओर बहती है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, सोन नदी जो है दक्षिण से उत्तर की ओर बहती है। अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। किसी भी एग्जाम के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कलिंग युद्ध नेक्स्ट क्वेश्चन है, कलिंग युद्ध के बाद निम्न में से किसने महाराजा अशोक के रूपांतरण को दर्ज किया? तो इसका आंसर हो जाएगा डी रॉक एडिक्ट तेरह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हर्षवर्धन की आरंभिक राजधानी कहाँ थी? तो इसका आंसर हो जाएगा थानेश्वर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माय अनफॉरगेटेबल मेमोरीज किसकी आत्मकथा है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी ममता बनर्जी का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण सूडान की राजधानी है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी जुबा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दोस्तों ये वीडियो सिर्फ रिवाइज के लिए बनाया जा रहा है, तो आप लोग रिवाइज जरूर कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अत्यधिक प्रदूषणकारी उद्योग किस कोटि में आते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा ला, बी लाल कोटि में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलिया में प्रभंजन यानी हरिकेन का अन्य नाम है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी बिल्ली बिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यर्थ भूमि के अंतर्गत अधिकतम क्षेत्र वाला राज्य? तो इसका आंसर हो जाएगा D Jammu Kashmir. Next question है, राज्यों के संवैधानिक उपबंधों की विफलता के आधार पर किस प्रकार का आपातकाल विद्यमान किया जा सकता है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी राजकीय आपातकाल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश के वलय कंठ में यह सुनिश्चित करने के लिए उपस्थित होते हैं कि वायु मार्ग निपतित नहीं हो। तो इसका आंसर हो जाएगा डी उपस्थित। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीरा है? तो इसका आंसर हो जाएगा हीरा शुद्ध कार्बन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरिया एक, तो इसका आंसर हो जाएगा यूरिया फास्फेट उर्वरक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सभी पौधे एवं जंतु कोशिका से बने हैं तथा कोशिका जीवन की मूलभूत इकाई है। दिया गया कथन निम्नलिखित में से किस सिद्धांत का है? तो इसका आंसर हो जाएगा सॉरी दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा सी यानी कोशिका सिद्धांत हो जाएगा, कोशिका सिद्धांत हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी गांधी जी ने किस आंदोलन का समर्थन किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा गांधी जी ने अस्पृश्यता का जो है ना समर्थन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिकतम श्रृंखलन दर्शाने वाला तत्व है। तो अधिकतम श्रृंखलन दर्शाने वाला तत्व नाइट्रोजन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य भारत किसका उत्पादन है? तो इसका आंसर हो जाएगा मध्य भारत में किसका उत्पादन है? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, उष्ण कटिबंधीय आर्द्र पतझड़ वन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डायबिटीज मेलिटस किस हार्मोन के कम बनने से होती है? डायबिटीज मेलिटस किस हार्मोन के कम बनने से होती है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, इंसुलिन के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिकार्डो के लागन सिद्धांत में किस प्रकार के बाजार के अस्तित्व की अवधारणा है? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, पूर्णाधिकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि किसी वस्तु का वेग दुगुना कर दिया जाए तो उसका संवेग, तो इसका आंसर हो जाएगा वो भी दुगुना हो जाता है, और गति गति ऊर्जा पूछे तो चौगुना हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी की भूपट्टी के प्रत्येक टुकड़े को डैश कहते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा प्लेट कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब आर प्रतिरोध का एक तार तनित किया जाता है और इसकी त्रिज्या आर बाई टू हो जाती है तो इसका प्रतिरोध कितना होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा सोलह आर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चुंबक पदार्थ जो चुंबकीय क्षेत्र के दृढ़तर हिस्सों से दुर्बल हिस्सों में गतिमान होता है वह है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, प्रतिचुंबकीय पदार्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस ईंधन का द्वितीय ईंधन कहा जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, कोयला गैस को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी जीव में हुए आकस्मिक आकस्मिक वंशागत परिवर्तन को क्या कहा जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा उत्परिवर्तन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संचरणीय रोग के संचालन के संबंध में विज्ञान की जिस शाखा द्वारा काम किया जाता है उसका नाम है? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, जानपदिक रोग विज्ञान कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परिणामित्र यानी ट्रांसफार्मर का उपयोग किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, एसी वोल्टेज बढ़ाने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साबुनीकरण एक प्रक्रिया है जिसके द्वारा, तो इसका आंसर हो जाएगा जिसके द्वारा साबुन बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभिक्रिया ऊष्मा निर्भर नहीं करती है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, उस पथ पर जिससे अंतिम उत्पाद प्राप्त किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेयजल में एंटी अमीबा हिस्टोलिका का होना एक संकेत है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, बैक्टीरिया प्रादुर्भाव का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीड़कनाशी के रूप में डीडीटी के प्रयोग की हानि है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, प्रकृति में सरलता से निम्नीकरण नहीं होता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनपेक्षित ईमेल या जंक मेल होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, स्पैम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा प्राकृतिक बहुलक है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, सेलुलोज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ताप उत्क्रमण होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, ऋणात्मक ह्रास दर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैव उर्वरक कौन सा है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, एजोस्पिरिलस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सॉरी दोस्त थोड़ा कनेक्ट होने में टाइम लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पचहत्तर number, A C T H hormone स्रावित होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, पीयूष ग्रंथि से स्रावित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक एम वन का घटक है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, चेकेबल जमा, जो कि एम वन का घटक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंपीरियल बैंक की स्थापना किस वर्ष की गई थी, तो इसका आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ इक्कीस में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौसम विज्ञान किसका विज्ञान है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, मौसमों का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा नगर किसी नदी के तट पर नहीं बसा है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, भोपाल, जो किसी नदी के तट पर नहीं बसा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित मुगल बादशाहों में से किसने अपनी आत्मकथा फारसी में लिखी, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, जहांगीर। जहांगीर ने अपनी आत्मकथा फारसी में लिखी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में किस वर्ष कास्ट डिसेबिलिटी एक्ट पारित किया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा ए 1850 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिखों के दसवें गुरु गोविंद सिंह किसके पुत्र थे? तो इसका आंसर हो जाएगा गुरु तेग बहादुर के पुत्र थे, जिसको औरंगजेब ने हत्या करवा दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीतल किसकी मिश्र धातु है? तो इसका आंसर हो जाएगा कॉपर जिंक का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनसंख्या घनत्व दर्शाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी जनता भूमि अनुपात। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेडियोधर्मिता के दौरान उत्सर्जित ना की गई विकिरण? तो इसका आंसर हो जाएगा कैथोड किरण, जिसको ऋणात्मक किरण भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रो हाइड्रोजनीकरण प्रक्रिया निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी खाद्य वसा से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व सामान्य रेडियो सक्रिय नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा जर्मेनियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संसदीय प्रणाली में ग्राम पंचायत कितने वर्षों के लिए चुनी जाती है? तो इसका आंसर हो जाएगा, जितने भी दोस्त इस वीडियो को देख रहे हैं सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। तो इसका आंसर हो जाएगा डी पाँच वर्ष के लिए चुना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार के अंतर्गत चाहे उनका सामाजिक या आर्थिक पृष्ठभूमि कुछ भी हो, किस आयु के लोगों को मत देने का अधिकार होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा अठारह वर्ष तथा उससे अधिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुष्प का कौन सा भाग परागण बनाता है जो कि सामान्यतः पीले रंग के होते हैं? तो इसका आंसर सी हो जाएगा पुंकेसर। अगर आप लोग मैथ का भी सॉल्व चाहते हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताइए। और ये वीडियो कैसा लगा, और आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही वीडियो पाने के लिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय।